तक जसप्रीत बुमराह को बॉलिंग attack में लगाया नहीं।
नो बुमराह
एक टाइम पर 10 ओवर 11 ओवर में 150 रन 160 रन बन गए सनराइजर्स हैदराबाद के, लेकिन इतने क्लूलेस थे Hardik Pandya अपनी कप्तानी में, पता नहीं जो सोच कर आए थे, अपने जो डगआउट से जो नोट्स लिखकर लेकर आए थे शायद वो ही पढ़ते रह गए और सनराइजर्स हैदराबाद बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस आ गया। अभिषेक शर्मा ने जिस तरीके से इनके ऊपर प्रहार किया, जसप्रीत बुमराह की हम आप देखिए जिस मैच में 277 रन मारे हो एक टीम ने, सुरेश शाह ने कहा है कि ये तो होना ही था जब आप 278 की चेज में 20 बॉल में 24 रन बनाओगे और खुद को बड़ा कैप्टन मानोगे।
भाई,
देखिए जो हम बात कर रहे थे Hardik Pandya की जो कप्तानी है, Hardik Pandya की जो कप्तानी है उसके ऊपर सवाल उठने शुरू हो गए हैं। उरेश शाह का कमेंट आया है हमारे पास और बिल्कुल सही बोल रहे हैं प्रशांत, क्योंकि जिस टाइम फिनिश करके वो मैच जिताया हो, अगर आप हारा हुआ मैच को क्लोज ले गए हो उसको फिनिश करना नहीं कहता।
बिल्कुल।
यहां पर अगर आप 20 बॉलों में 24 रन बना रहे हैं, जब 277 का टारगेट आपको चेज करना है, 277 आपको बनाने हैं, तो 20 बॉलों में 24 रन Hardik Pandya ने जिस तरीके से यहां पर उनके एकदम से ब्रेक ही लग गए, जैसा कि आपने कहा शुरुआत उन्होंने बढ़िया करी थी।
ना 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 ना, बढ़िया शुरुआत थी यार।
अच्छा, जब बॉल इनकी आर्क में थी तो इन्होंने चौके और छक्के टांगे, लेकिन जैसे ही बॉलर ने थोड़ा सा दूर अपनी बॉलिंग करनी शुरू करी और वहां पर नई बॉल से आपको उनको देना चाहिए। पर चलिए, आपने वहां पर कहा कि नहीं मैं गुजरात टाइटंस के लिए भी ओपन करता था, बॉलिंग अच्छी बॉलिंग करता था, पर आपने जसप्रीत बुमराह को तीसरा ओवर दिया, उसके बाद वो जसप्रीत बुमराह ने 5 रन दिए।
हाँ
जब सब लोग 20-20 रन खा रहे हैं ओवर में, जसप्रीत बुमराह सिर्फ 5 रन देते हैं।
जी,
उसके बाद जसप्रीत बुमराह को 13वां ओवर दिया, 13th over, जिसमें उन्होंने 7 रन दिए।
लो।
फिर 15वां ओवर दिया जिसमें 11 रन गए और फिर 19वां ओवर जिसमें 13 रन गए। 4 ओवर में 36 रन बुमराह ने दिए। लेकिन साउथ अफ्रीका की जबरदस्त, मतलब ये जो यंग प्रोस्पेक्ट माने जाते हैं अंडर 19 में, बहुत जबरदस्त इनका परफॉर्मेंस रहा है। आज Mumbai Indians ने इनको मौका दिया, पहला ओवर इन्होंने किया, 7 रन दिए, फिर इनको तीसरा ओवर दिया जिसमें इन्होंने 22 रन दिए।
अरे।
उसके बाद भी Hardik Pandya ने इनसे पूरे 4 ओवर कराए, 10वां ओवर फिकवाया जिसमें इन्होंने 20 रन दिए और उसके बाद 17वां ओवर भी फिकवाया जिसमें उन्होंने 18 रन दिए। या तो ये मफाका का करियर